Hello guys, welcome to my channel Aishwarya boutique. I hope आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी cutting ट्रिक लेके आई हूँ। बिगिनर के लिए तो ये video बहुत ही यूजफुल होने वाली है और video को बगैर स्किप करे पूरा देखें, बहुत ही आसान सी video है। और video का topic रहेगा कि मेन fabric और अस्तर को एक ही बार में कैसे कट करें। तो चलिए करते हैं video स्टार्ट। तो ये मेरे पास अस्तर है और ये इसका मेन fabric है।
पहले मेन fabric को अच्छे से सेट करके बिछा लेंगे इस तरह से। बिछाने के बाद इसको पहले मैं आपको ये दिखा दूँ कि ये गर्म fabric है मेरे पास और कुछ इस तरह से नज़र आएगा। तो अच्छे से सेट करके बिछा लें। बिछाने के बाद पहले हम मेन fabric की लंबाई को माप लेंगे। लंबाई मैंने इसमें जैसे कि पैंतालीस इंच रखनी है तो ये उनचास इंच है, फोर्टी नाइन। जितनी इसकी लंबाई हमें चाहिए उतनी लंबाई इसकी पूरी है। अब इसको हम सेंटर से कट कर लेंगे। सेंटर से कट करने के बाद ये देखिए मैंने इसको दो पार्ट में कर लिया है। दो पार्ट में करने के बाद एक पार्ट को हम उठा देंगे और एक पार्ट से हम पहले फ्रंट पार्ट को कट करेंगे। फ्रंट पार्ट को कट करने से पहले क्या करना होगा, ये देखिए पहले हम अस्तर को भी साइज़ के हिसाब से निकाल लेंगे। जैसे कि इसमें हिप है, हिप का ही बड़ा हिस्सा होता है तो उस हिप है इसकी इक्कीस, तो इक्कीस का हम साढ़े दस पे निशान लगाएंगे और उसमें ढाई से तीन इंच ऐड करते हुए इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो ये देखिए ये मैंने साइज़ के हिसाब से इसको फोल्ड कर लिया। फोल्ड करने के बाद और साइड से इसको कट कर लेंगे। जितना भी हमें अस्तर चाहिए है उस हिसाब से इसको फोल्ड करने के बाद और साइड से इसको कट करके फ्रंट पार्ट के लिए हम एक पार्ट को निकाल लेंगे अस्तर के। तो इस तरह से अस्तर को कट करने से पहले आप अस्तर की भी लंबाई को माप लें। इसमें मैंने लंबाई को पहले माप लिया था, तो इसको भी ऐसे ही कट कर लेंगे। और इस तरह से आप मेन fabric को और अस्तर को कट करोगे तो बहुत ही कम टाइम में kurti या आप kurti बना रहे हो, सूट बना रहे हो, बहुत ही कम टाइम में कट हो जाएगा। ज़्यादा टाइम भी आपका वेस्ट नहीं होएगा। तो ये मैंने कट कर लिया है। पहले हम मेन fabric को ही बिछाएंगे। इसको कैसे बिछाएंगे ये देखिए, इसको भी हम टू लेयर में ही बिछा लेंगे अच्छे से सेट करते हुए। और इसके साइड से हमें एक्स्ट्रा कपड़े को निकाल देना, उससे हमें स्लीव निकालनी है। तो इसको भी जैसे कि हमें अस्तर को निकाला था वैसे ही इसको निकाल देंगे। और ये स्लीव का fabric मैंने एक साइड कर दिया है। जैसे कि अस्तर को निकाला था हमें हिप का फोर्थ बाद करते हुए और उसमें हमें ढाई इंच प्लस किया था, तो ऐसे ही मेन fabric को भी माप के और इसमें भी हम हिप का फोर्थ बाज करेंगे और ढाई इंच प्लस करते हुए इसको भी ऐसे ही फोल्ड कर लेंगे। तो फोल्ड करने के बाद इसके ऊपर हम अब अस्तर को रखेंगे अच्छे से सेट करते हुए। तो ये मैंने अस्तर को कट किया था, तो अब अस्तर को इसके ऊपर अच्छे से सेट कर लेंगे।
तो ये मैं अस्तर को बिछा लेती हूँ इस पर ये देखिए, आपने भी ऐसे ही करना है। अगर आप भी मेन fabric और अस्तर को इकट्ठा ही cutting करो तो ये मैंने मेन fabric और अस्तर को अच्छे से बिछा लिया है और अस्तर को मैंने मेन fabric से दो इंच एक्स्ट्रा लिया है। ये मैंने अस्तर को अच्छे से सेट करते हुए बिछा लिया है और पहले हम इसकी लंबाई को माप लेंगे कि इसमें लंबाई इसमें लंबाई ये देखिए मैंने पहले भी बताया था कि मैंने लंबाई इसमें पैंतालीस इंच रखनी है तो उन्हें उनचास लंबाई है और तीन इंच मैं फोल्ड के लिए लूँगी तुरपाई के लिए तो इसमें मैं अड़तालीस इंच प्रॉपर लंबाई रख लूँगी। तो लंबाई को रख तो इसमें पहले हम एक सीधी लाइन खींच लेंगे। तो ये देखिए यहाँ से मैंने स्केल रख लिया है और यहाँ से एक सीधी लाइन खींचेंगे। तो इस तरह से ये मैंने सीधी लाइन खींच ली है। खींचने के बाद यहाँ से एक मैं निशान लगाऊँगी आर्मोल का तो वो लगाऊँगी मैं साढ़े सात इंच पे। और ये मैं kurti बोट नेक के हिसाब से कट कर रही हूँ तो इसमें मैंने बोट नेक बनाना है। और साढ़े चौदह पे मैंने लगाया है कमर का निशान। और साढ़े बाईस इंच पे मैं हिप का निशान लगाऊँगी। ये साढ़े बाईस पे मैंने हिप का निशान लगा लिया है। तो अब इन निशानों को सीधा कर लेंगे, बिल्कुल अच्छे से मिलाते हुए सीधा कर लें, जैसे कि मैं कर रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने निशानों को सीधा कर लिया है। बहुत ही अच्छी ट्रिक है ये। तो आप भी ऐसी ही एक बारी cutting करके देखिए, बहुत ही आसान सा और बहुत ही कम टाइम में इस तरह से Astar wale suit ki cutting हो जाती है। तो ये देखिए, इसमें चेस्ट का निशान लगाएँगे तो चेस्ट का ये मैंने कमीज़ से नाप लिया हुआ है, तो बीस है तो बीस का हम आधा करेंगे तो दस आएगा। तो एक निशान मैंने दस इंच पे लगाया और इसमें मैंने ढाई इंच मार्जिन के लिए ले लिया। यहाँ पे मैं कमर की फिटिंग का निशान लगा लूँगी तो कमर अठारह, तो ये मैंने नौ इंच पे निशान लगा लिया और दो इंच मैंने यहाँ पर मार्जिन के लिए ले लिया है। तो ये इक्कीस है तो साढ़े दस इंच पे निशान लगा लेंगे और डेढ़ इंच मैं मार्जिन के लिए ले लूँगी। तो ये मैंने डेढ़ इंच का मार्जिन ले लिया है तुरपाई फोल्ड के लिए। अभी इनको स्केल की हेल्प से मिला लेंगे। ये बिल्कुल यहाँ से ध्यान से देखिए कि मैं कैसे मिला रही हूँ, बहुत ही अच्छे से। तो ये देखिए, ये मैंने पहले यहाँ से कुछ इस तरह से मिलाया और इसको भी ऐसे ही मिला लेंगे। तो ये देखिए, इन निशानों को भी मैंने मिला लिया है और यहाँ पे देख कमर के पास से कुछ इस तरह से आते हैं तो हम यहीं पर ही सिलाई लगा देते हैं, तो इससे फिटिंग नहीं आती। ये मेरे पास है आर्मोल शेपर, तो यहाँ से हमें कमर पे गोलाई देनी है, तो गोलाई इसी से ही देंगे। तो इस तरह से अब हमारी सिलाई यहाँ से होते हुए ऐसे और इस तरह से सिलाई लगानी है। तो यहाँ से कमर पे राउंड सी शेप आएगी और बहुत ही अच्छी फिटिंग आएगी। तो यहाँ से लगाएँगे तीरे का निशान, तीरा लिया मैंने सात इंच।
और यहाँ से इसका फ्रंट क्रॉस लेंगे हम, जैसे कि तीरा लिया, तीरे से एक इंच कम, तो मैं ये छः इंच पे निशान लगा लूँगी। तो ये मैंने देखिए छः इंच पे निशान लगा लिया। अब इन दोनों निशानों को आपस में इस तरह से मिला लेंगे। मैंने दोनों निशानों को आपस में मिला दिया है। अब मिलाने के बाद ये देखिए यहाँ से करेंगे हम हाफ इंच कंधे को डाउन, तो जितना भी आपको नेक ब्रॉड रखना है उसका निशान लगा लें और इसको इस तरह से तिरछा मिला दें। ये जैसे कि मैंने मिला दिया है। तिरछा करने के बाद यहाँ से आर्मोल का करेंगे सेंटर। सेंटर ये देखिए बहुत ही अच्छा तरीका बताऊंगी मैं आपको इसका सेंटर करने का। इंची टेप को इस तरह से फोल्ड करें और यहाँ पे निशान लगा लें। तो ये मैंने सेंटर में निशान लगा लिया। आप चाहो तो बैक क्रॉस का यहाँ से भी लगा सकते हो, नहीं तो नीचे से सवा इंच पे एक निशान लगा लें और इसको कंधे के पास तिरछा इस तरह से मिला दें। इससे सूट की या कुर्ती की फिटिंग बहुत ही अच्छी आती है जो आप इस तरह से करोगे तो। तो ये देखिए मैं यहाँ पर भी आर्मोल शेपर का ही यूज करूँगी। तो इस तरह से आर्मोल शेपर को रखेंगे और जो ये मैंने cutting के निशान लगाए हैं फिटिंग के, तो इसी निशान पर इस तरह से मिला देंगे और फ्रंट क्रॉस को भी ऐसे ही मिलाएंगे और ये बढ़ के आएगा तो इसको ऐसे ही रखेंगे। ये मैंने फ्रंट क्रॉस पे भी ऐसे ही निशान लगा लिए। ये देखिए कितनी अच्छी शेप आई है। तो अब इसके पास से ही इसको जो एक्स्ट्रा निशान है इनको कट कर लेंगे। पहले हम पल्ले का निशान और लगा लेंगे, जितना कि हमें ये टोटल हिप का निशान लगाया है डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए, तो ऐसे ही हम पल्ले का भी निशान लगा लेंगे नीचे घेरे का। तो इन निशानों को लगाने के बाद ये मैंने घेरे के निशान को स्ट्रेट कर लिया। स्ट्रेट करने के बाद अभी इसी निशान के ऊपर से हम ऐसे कट कर लेंगे और नीचे बिल्कुल ध्यान रखें कि ये ज़रूर देख ले कि नीचे fabric है या नहीं। तो ये देखिए ये मैंने यहाँ से इसको मैं कट कर लूँगी। अब आर्मोल के पास से हम यहाँ से दो पॉइंट बढ़ाते हुए कट कर लेंगे तो, और हमें इसमें कहीं से भी बढ़ाना नहीं है मार्जिन। जो हमें ये निशान लगाए बिल्कुल इसी निशान के पास से इसको कट कर लेंगे। तो अगर आपको गाइज video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर किया करें। आपके एक लाइक से हमें मोटिवेट मिलता है कि आगे आपके लिए इससे भी अच्छी अच्छी video लेके आएँ। तो ये देखिए ये मैंने इस तरह से फ्रंट पार्ट को कट कर लिया है। फ्रंट पार्ट को कट करने के बाद मैं आपको ऊपर के अस्तर को भी दिखाती हूँ उठा के। ये देखिए ये अस्तर है और ये मेन fabric है। तो बहुत ही आसान सी ट्रिक है ये, बहुत ही कम टाइम में हम कट कर लेंगे। और बैक पार्ट को कट करना इससे भी बहुत आसान है। ये देखिए कैसे कट करेंगे। जैसे कि हमें फ्रंट के लिए fabric को बिछाया था, ऐसे ही हमें बैक के लिए भी अस्तर और fabric को बिछा लिया है। अब ये देखिए इसमें हमें कोई भी निशान नहीं लगाने हैं और बैक को तो cutting करना बहुत ही आसान है इस टिप्स tips में। तो ये देखिए हम इसमें क्या करेंगे, पहले हम फ्रंट पार्ट में से अस्तर को निकाल देंगे और जो मेन fabric है उसी को बैक वाले पार्ट पे भी अच्छे से सेट करते हुए बिछा लेंगे।
और यहाँ से देखिए, ये मैंने फ्रंट को अभी नहीं छांटा है, मैं सिलाई करते वक्त ही फ्रंट को छांटूँगी। और नीचे से भी अच्छे से पल्ले को सेट करते हुए बिछा ले। ये मैंने यहाँ से इसको अच्छे से सेट करके बिछा लिया है। अब इसके बिल्कुल पास से ही हम इसको कट कर लेंगे। अब ये देखिए, इसको हम कट कैसे करेंगे। कट करना बहुत ही आसान है, तो इसके बिल्कुल पास से ही कट कर लेंगे, इसमें हमें कोई भी मार्जिन नहीं लेना है। तो ये देखिए, ये मैंने दोनों पार्ट को ही एक बार में ही कट कर लिया है। तो हम चार बार में चार पार्ट को कट करते हैं। इसमें मैंने दो बार में ही चारों पार्ट को कट कर लिया है। दो अस्तर के हैं और दो मेन fabric के हैं। तो बहुत ही आसान सी टिप है। तो ये मैंने इस पे निशान भी लगा दिए हैं बैक और फ्रंट के। और ये देखिए, ये फ्रंट पार्ट का अस्तर है, इसको भी अच्छे से सेट करके इसके ऊपर रख देंगे इस तरह से। तो जो ये साइड से fabric बचा था, इसमें से मैं स्लीव को कट करूँगी। तो स्लीव की video आपको नहीं देखी है तो मैंने पहले भी मेरे चैनल पे अपलोड करके आप जाके देख सकते हैं। तो आपको मेरी video ये कैसी लगी, video को लाइक करें, शेयर करें, साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि मेरी आने वाली video सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। Thanks for watching.